छोटी ई की मात्रा को जोड़कर शब्द बनाएं। ठीक है, heloo parents, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। तो आज का हमारा टॉपिक है छोटी ई की मात्रा को जोड़कर शब्द बनाएं। ठीक है, तो ये हमारे कुछ शब्द लिखे हुए हैं, जैसे ये देखिए हिल हो गया, मिल हो गया, खिल हो गया, मिलन हो गया, हिरन हो गया, निगम हो गया। कुछ वर्ड्स हमारे टू लेटर्स वाले हैं और कुछ जो है हमारे तीन हैं, थ्री, अ, तीन अक्षर वाले शब्द हैं। ठीक है, तो ये जो है अब इसको आप बताइए बच्चों को कि ये कैसे छोटी ई की मात्रा अक्षर में ऐड हुई है। ठीक, तो इस तरीके से पहले आप बच्चों को तुड़वा के लिखवाइए। जैसे इसको कहते हैं कि जोड़कर लिखा गया है और इसको अब जो इस तरीके से लिखा गया है यहाँ पे, इसको कहते हैं तोड़कर लिखना, अक्षरों को तोड़कर लिखना। ये एक फ़ायदा हो जाता है बच्चों को, जब बच्चे इस तरीके से लिखना सीखते हैं तो उनको ये फ़ायदा हो जाता है कि ये आपकी मात्रा वो सीख जाते हैं कि इसमें मात्रा कैसे लगी है, किस जगह पे लगी है, किस अक्षर में लगी हुई है, ये उनको फ़ायदा हो जाता है। ठीक है, उनको समझने में आसानी हो जाती है। तो देखिए जैसे ये है हिल, तो यहाँ पे पहले हा लिखा जाएगा, फिर हा में छोटी ई की मात्रा का प्रयोग किया गया है, फिर ल। जैसे देखिए ह, हा में छोटी ई की मात्रा लगाई गई है, फिर ल, ये हो गया आपका हिल। ठीक है, अब पहले आप बच्चों को तुड़वा के शब्द लिखवा दीजिए। जैसे यहाँ पे मिल है तो म, माँ में छोटी ई की मात्रा, फिर ल। ठीक है, पहले पूरे, फिर यहाँ पे आप करवाइए मिल, म, माँ में छोटी ई की मात्रा, फिर ल, तो ये आपका हो जाएगा मिल। फिर खिल, तो ख, खा में आपकी छोटी ई की मात्रा, फिर ल, ये हो जाएगा आपका खिल। इस तरीके से बच्चों को दोनों चीज़ की practice करवाइए, जो आपका जोड़ के अक्षर लिखा गया है उसकी practice भी और जो आपकी तोड़ कर अक्षर लिखा गया है उसकी practice भी। इसमें मैंने बताया कि इस तरीके से practice कराने में बच्चों को ईजी हो जाएगा समझने में, कि वो ये समझ जाएंगे कि किस किस अक्षर में उनकी छोटी ई की मात्रा का प्रयोग किया जा रहा है। जैसे अब ये है मिलन, हिरन, निगम। अब इसी तरीके से यहाँ पे म, म में छोटी ई की मात्रा, फिर ल, फिर न, मिलन। ठीक है, ये हो जाएगा आपका मिलन। ठीक, इसी तरीके से जितने भी वर्ड्स हैं आपके छोटी ई की मात्रा वाले, तो पहले बच्चों को उनको तोड़ के अक्षर लिखवाइए, फिर उसके बाद उनको जोड़ के अक्षर लिखवाइए। इससे दोनों की practice हो जाएगी और उनके दिमाग में भी सेट होता चलेगा कि हाँ हमारे किस अक्षर में जो है छोटी ई की मात्रा का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो आज की टॉपिक में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट vedio में एक नए टॉपिक के साथ। I hope आप लोग को ये vedio पसंद आई हो। अगर आप लोग को ये vedio पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट vedio में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ऑलवेज बी हैप्पी।